नमस्कार दोस्तों, मैं कुंदन शर्मा आप लोगों का फिर से वेलकम करता हूं अपने चैनल YMW Solution में। फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि आप zomato के साथ में किचन पार्टनर बन के जो है business कैसे स्टार्ट कर सकते हैं। फ्रेंड्स, मैं इस वीडियो में आपको पूरा डिटेल जानकारी देने वाला हूं, तो वीडियो के अंत तक बने रहिएगा। आप लोग वीडियो की कोई भी इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन आप लोग मिस मत कीजिएगा। और फ्रेंड, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस जरूर कीजिए, ताकि फ्रेंड जितने भी मेरे नए नए वीडियो है उसकी नोटिफिकेशन आपको समय पर मिलते रहे। तो चलिए दोस्तों, बिना लेट किए इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। फ्रेंड्स, आप लोगों में से सभी लोगों ने zomato का नाम सुना होगा और आप लोग zomato से ऑनलाइन फूड भी ऑर्डर किए होंगे, बट अभी जो है हम लोग फूड ऑर्डर की बात नहीं करेंगे। आप zomato के साथ किचन पार्टनर बन के जो है आप business कैसे स्टार्ट करेंगे, इसी के बारे में हम लोग पूरा डिटेल में बात करने वाले हैं। फ्रेंड्स, सबसे पहले मैं बता दूं कि अभी zomato जो है दो तरह के जो है पार्टनर प्रोग्राम लेके आई है। सबसे पहला यहाँ पे जो है किचन पार्टनर प्रोग्राम है एंड जो दूसरा है रेस्टोरेंट ऑनर लोगों के लिए। रेस्टोरेंट ऑनर जो है यहाँ पे रेस्टोरेंट पार्टनर प्रोग्राम है। तो रेस्टोरेंट पार्टनर प्रोग्राम का जो है मैं कभी नेक्स्ट वीडियो में डिस्कस करूंगा कि उसमें क्या-क्या आप लोगों को रिक्वायरमेंट्स रहेगा, कितना आप लोगों को इन्वेस्टमेंट लगेगा। आज के इस वीडियो में हम लोग सिर्फ zomato का किचन पार्टनर प्रोग्राम आप कैसे स्टार्ट कर सकते हैं इसी के बारे में हम लोग बात करेंगे। तो सबसे पहले यहाँ पे आप लोगों के मन में एक क्वेश्चन उठ रहा होगा कि zomato कंपनी जो है किचन पार्टनर प्रोग्राम लेके क्यों आई है। फ्रेंड्स, यहाँ पे क्लेरिफाई कर दूं कि बहुत सारे ऐसे रेस्टोरेंट ऑनर है जो अपने business को एक्सपेंशन करना चाहते हैं, बट ऑपरेटिंग कॉस्ट हाई होने के कारण जो है वो अपने business को एक्सपेंशन नहीं कर पा रहे हैं। zomato वैसे रेस्टोरेंट ऑनर को अपना किचन जो है रेंट या लीज पे देगी ताकि वे अपने कस्टमर को वहां से भी सर्व कर सके। तो यहाँ पे हम लोग पूरा डिटेल में देखेंगे कि अगर आप zomato का किचन पार्टनर प्रोग्राम के साथ जुड़ते हैं तो इसके लिए जो है कितना एरिया का रिक्वायरमेंट रहता है, क्या आपको इन्वेस्टमेंट करना पड़ेगा और आपको क्या-क्या बेनिफिट्स हो सकते हैं अगर आप zomato का किचन पार्टनर प्रोग्राम के साथ जुड़ते हैं। तो, तो फ्रेंड्स, इसको देखने के लिए हम लोग यहाँ से अपने लैपटॉप स्क्रीन पे चलेंगे। तो फ्रेंड्स, यहाँ पे सबसे पहले हम लोग देखेंगे कि आपको कितना एरिया का रिक्वायरमेंट है अगर आप zomato का किचन पार्टनर प्रोग्राम के साथ जुड़ते हैं। तो यहाँ पे जो एरिया रिक्वायर्ड है आपको 2000 स्क्वायर फीट से लेकर 3000 स्क्वायर फीट कारपेट एरिया का रिक्वायरमेंट है। ये जो एरिया है आपका खुद का भी हो सकता है, लीज पे भी हो सकता है। और ये जो एरिया है आपका किस लोकेशन पे होना चाहिए, ये लोकेशन भी यहाँ पे डिफाइन किया गया है। आप देख सकते हैं ऑफ हाई स्ट्रीट एरिया बताया जा रहा है, वैकेंट प्रॉपर्टीज एरिया में भी हो सकता है, अनऑक्यूपाइड मॉल में भी हो सकता है। और आपके पास जो भी 2000 स्क्वायर फीट से 3000 स्क्वायर फीट एरिया होगा वहाँ पे क्या-क्या चीज़ों की सुविधा होनी चाहिए यहाँ पे बताया गया है। यहाँ पे जो है 52 व्हीलर का जो है सफिशिएंट स्पेस होना चाहिए पार्किंग के लिए, ये सबसे पहला यहाँ पे बताया गया है। इसके अलावा power backup, drainage shaft, fire suspension system वहाँ पे अवेलेबल होनी चाहिए। इसके अलावा provision of exhaust hoods and outlet की वहाँ पे फैसिलिटी अवेलेबल होनी चाहिए। इसके अलावा आपके पास जो भी स्पेस एरिया रहेगा वहाँ पे कमर्शियल इलेक्ट्रिक कनेक्शन लेना पड़ेगा जो कि 18 किलोवाट से लेके 36 किलोवाट तक हो सकता है। यहाँ पे इतना ज़्यादा किलोवाट की कनेक्शन क्यों लेना पड़ेगा मैं बता दूं। यहाँ पे जो भी आपके पास में स्पेस एरिया रहेगा उस स्पेस एरिया में जो है किचन डेवलप किया जाएगा।
तो 2000 स्क्वायर फीट में जो है 5 से 6 किचन जो है वहाँ पे डेवलप किए जाएंगे। मैं आपको फिर से क्लियरिफाई कर दूँ ना कि आपका 2000 स्क्वायर फीट एरिया रहेगा तो फ्रेंड्स वहाँ पे हो सकता है 5 किचन आपको डेवलप करना पड़ेगा और उस किचन में जो है बहुत सारे इक्विपमेंट्स भी लगे रहेंगे, तो इसीलिए यहाँ पे जो है आपको हाई पावर की इलेक्ट्रिसिटी कनेक्शन की रिक्वायरमेंट है, ठीक है। इसके अलावा वहाँ पे वाटर कंजप्शन भी होगा, तो इसलिए वाटर की भी फैसिलिटी वहाँ पे अवेलेबल करा के आपको देने पड़ेंगे। कितना कंजप्शन होगा पर डे वहाँ पे वाटर, तो वो भी यहाँ पे बताया गया है, ठीक है। और इसके अलावा provision for a gas bank, यानी कि फ्रेंड्स वहाँ पे जो है आपके पास में 20 सिलेंडर का स्टोरेज होना चाहिए। देन इसके अलावा जो है रूफ टॉप पे जो है आरओ प्लांट की व्यवस्था होनी चाहिए। देन इसके अलावा जो है आप पीएनजी पाइपलाइन का गैस का कनेक्शन भी आप वहाँ पे ले सकते हैं अगर आप वहाँ पे स्टोरेज सिलेंडर नहीं रखना चाहते हैं तो, ठीक है। इसके अलावा आप यहाँ पे देख सकते हैं कि राइट टू लीज और sub lease the site to restaurant partner. जैसे मैंने बताया कि कंपनी जो है रेस्टोरेंट पार्टनर प्रोग्राम भी लेके आई है, तो आप जो भी किचन डेवलप करके zomato कंपनी को देंगे तो वो क्या करेगी, उस किचन को रेस्टोरेंट पार्टनर को प्रोवाइड करेगी। तो इसलिए यहाँ पे कंपनी बोल रही है कि राइट टू लीज होना चाहिए उस स्पेसिफिक एरिया पे कि वो जो एरिया है यानी कि वो जो किचन है वो रेस्टोरेंट पार्टनर को लीज पे दे सके। इसके अलावा यहाँ पे देख क्या लिखा हुआ, fully compliant from a regulatory perspective, यानी कि फ्रेंड्स किचन डेवलप करने के लिए बहुत सारे परमिशन लेने पड़ते हैं, तो फ्रेंड्स उसका जो है सारे कंप्लायंसेस क्लियर होनी चाहिए, ये चीज़ यहाँ पे बताया गया है। इसके अलावा जो है आप पूरी तरह से फाइनेंशियली साउंड होना चाहिए अगर आप यहाँ पे zomato का किचन पार्टनर प्रोग्राम बनना चाहते हैं तो। अब सबसे बड़ा क्वेश्चन आता है कि अगर आप zomato का किचन पार्टनर बनते हैं तो आपको क्या-क्या बेनिफिट्स हो सकता है, क्योंकि यहाँ पे आप खुद का भी जो है किचन डेवलप करके आप फूड डिलीवरी लोगों को कर सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे आप zomato कंपनी के साथ में जुड़ के ही क्यों किचन पार्टनर बनेंगे, तो इसलिए यहाँ पे मैं पूरा बेनिफिट्स आपको बताने वाला हूँ। तो यहाँ पे से सबसे पहला बेनिफिट है आपको zomato का ब्रांड वैल्यू यहाँ पे मिलता है। अगर आप सोच रहे हैं कि आप खुद का किचन डेवलप करके भी जो है आप इस तरह के business को स्टार्ट कर सकते हैं, तो मैं आपको बता दूं कि कोका में यहाँ पे पैसा ज़्यादा खर्च होगा आपका। कोका मतलब कॉस्ट ऑफ कस्टमर एक्विजिशन में जो है यहाँ पे आपका ज़्यादा पैसा खर्च होगा। और इसके अलावा आप जो भी नए चीज़ ओपन करेंगे तो वो आपका कोई ब्रांड नहीं है, लोग जानते नहीं है, अवेयरनेस नहीं है आपके ब्रांड के बारे में, तो इसको डेवलप करने में कहीं ना कहीं आपको समय लगेगा। अगर आप zomato के साथ में किचन पार्टनर बनते हैं तो फ्रेंड्स यहाँ पे जो है आपको सेल का टेंशन लेना नहीं है, क्योंकि फ्रेंड्स यहाँ पे कंपनी जो है आपको फिक्स मंथली जो है यहाँ पे आपको प्रोवाइड करेगी। वो कितना प्रोवाइड करेगी मैं आपको वीडियो के एंड में बताऊंगा। तो इसके बाद जो दूसरा है यहाँ पे आपको क्या बेनिफिट मिलता है कि आपको डिज़ाइन एंड स्पेसिफिकेशन असिस्टेंट यहाँ पे zomato कंपनी के साथ में किया जाता है। इसके अलावा zomato कंपनी जो है अपना वेंडर भी जो है वहाँ पे असिस्ट करने के लिए लगाता है ताकि आपका जो किचन है वो सही तरीके से डेवलप हो सके। देन इसके अलावा देख रहे हैं जो थर्ड पॉइंट है, get you in touch with contractor who will assist you with the build. यानी फ्रेंड्स यहाँ पे जो भी आपने कॉन्ट्रैक्टर एंगेज किया है किचन को डेवलप करने के लिए, तो कंपनी उसके टच में आके जो है उसको पूरा असिस्ट करती है ताकि आपका जो किचन है वो पूरी अच्छे तरीके से बिल्ड हो सके। इसके अलावा फील्ड असिस्टेंस भी आपको प्रोवाइड किया जाता है कंपनी की तरफ से। यानी फ्रेंड्स अगर आपका लोकेशन अगर सिलेक्शन नहीं हो पा रहा तो कंपनी यहाँ पे आपके लोकेशन को सेलेक्ट करने में भी कंपनी यहाँ पे आपको पूरी तरह से हेल्प करती है। इसके अलावा और भी बहुत सारे बेनिफिट्स हैं यहाँ पे zomato कंपनी के साथ में जुड़ने के लिए। जब यहाँ पे आप कंपनी के साथ में जुड़ेंगे तो फ्रेंड्स आपको और भी जानकारी मिल पाएगी। अब हम लोग यहाँ पे इन्वेस्टमेंट के बारे में बात करेंगे कि अगर आप Zomato kitchen partner बनते हैं तो आपको टोटल इन्वेस्टमेंट कितना करना पड़ेगा। फ्रेंड्स यहाँ पे मैंने इन्वेस्टमेंट को पूरा बाइफर्केट करके बताया, तो आप लोग इसको ध्यान से देखिए। सबसे पहले यहाँ पे जो इन्वेस्टमेंट है, आप जो भी स्पेस एरिया आप परचेस करेंगे, लीज पे लेंगे या आप रेंट पे भी ले सकते हैं, तो इसके लिए जो है यहाँ पे मैंने साठ हज़ार रुपये पर मंथ मैंने कंसिडर किया अगर आप रेंट पे लेते हैं तो, ठीक है। इसके बाद आपको डिपॉजिट देना पड़ेगा। आप जो भी स्पेस एरिया ले रहे हैं वो डिपॉजिट जो है लोकेशन टू लोकेशन वेरी करता है। यहाँ पे मैंने पाँच लाख से लेकर दस लाख लिख दिया है, पर ये फिक्स नहीं है, ये आपके लोकेशन के हिसाब से वेरी कर सकता है, ठीक है। देन इसके बाद आप जब अप्लाई करेंगे यहाँ पे zomato कंपनी में किचन पार्टनर के लिए, तो आपको नॉन रिफंडेबल ग्यारह हज़ार आठ सौ रुपये का यहाँ पे एप्लीकेशन फ़ी आपको पेमेंट करना पड़ेगा। ये जो एप्लीकेशन फ़ी है इंक्लूडिंग टैक्सेस है, ठीक है, यानी कि दस हज़ार प्लस अठारह परसेंट का जीएसटी है, तो इसलिए मैंने यहाँ पे टोटल ग्यारह हज़ार आठ सौ रुपये लिख दिया है, क्लियर। देन इसके बाद जब आपका सिलेक्शन हो जाता है तब आपको विद इन फाइव वर्किंग डेज के अंदर जो है refundable interest free security deposit जो है आपको पाँच लाख रुपए का कंपनी में जमा करना पड़ता है। जब आप सिक्योरिटी मनी जमा कर देते हैं तब जो है कंपनी की तरफ से जो है सारे असिस्टेंट जो है यानी कि सारे डिज़ाइन एंड स्पेसिफिकेशन जो है आपको प्रोवाइड किए जाते हैं ताकि आप जो है zomato का किचन जो है अच्छे तरीके से डेवलप कर सके, ठीक है। तो यहाँ पे कंस्ट्रक्शन ऑफ किचन कॉस्टिंग मैंने 10 लाख का लिखा है क्योंकि फ्रेंड्स कहीं ना कहीं 2000 स्क्वायर फीट एरिया है आपके पास, तो वहाँ पे पाँच किचन आपको डेवलप करने पड़ेंगे। इसके अलावा interior racks and shelves, pipe connection and electrical fitting जो है करने में जो है आपको 10 लाख का खर्चा आ जाएगा। देन इसके बाद आपको बताया कि आरओ प्लांट जो है रूफ टॉप पे जो है आपको सेट करना पड़ेगा। इसके लिए जो है पाँच लाख रुपए मैंने मैक्सिमम खर्च लिखा है, ठीक है। ये कम भी आपका हो सकता है, ढाई लाख में भी आपका लग जाएगा। इसके अलावा इलेक्ट्रिसिटी परमिशन जो है आपको 18 किलोवाट से लेकर 36 किलोवाट तक आपको लेना पड़ेगा, जिसके लिए मैंने ढाई लाख रुपए यहाँ पे लिखा है। तो यहाँ पे अगर आप टोटल इन्वेस्टमेंट की बात करें तो फ्रेंड्स आपका जो टोटल इन्वेस्टमेंट है पैंतीस से पैंतालीस लाख के बीच में आपका यहाँ पे इन्वेस्टमेंट आने वाला है। और यहाँ पे जो भी यहाँ पे किचन डेवलप किए जाएंगे उसमें क्या-क्या डेवलपमेंट करना पड़ेगा देख रहे हैं यहाँ पे flooring, plumbing, drainage, exhaust, ducting, electrical fitting, scrubber and all utility provision like gas line, water connection. इसके अलावा और भी बहुत सारे वहाँ पे सुविधा आपको उपलब्ध कराने पड़ेंगे। देन इसके बाद मैं क्लेरिफाई कर दूं कि zomato जो है हर एक किचन के लिए 300 स्क्वायर फीट एरिया जो है प्रोवाइड करने वाला है। क्लियर यहाँ तक? अगर आपके पास 2000 स्क्वायर फीट का एरिया है तो फ्रेंड्स वहाँ पे जो है पांच किचन डेवलप किए जाएंगे, इस बात का आप ध्यान रखिए। और मैं आपको बता दूं कि यहाँ पे जब आपका पूरा सिलेक्शन हो जाता है और आप रिफंडेबल सिक्योरिटी अमाउंट पाँच लाख का जमा कर देते हैं तो उसके बाद जो है एग्रीमेंट साइन होता है आपके और zomato कंपनी के बीच में, और उस एग्रीमेंट का जो टेन्योर है वो तीन साल का रहता है। तो तीन साल के बाद जो है आपका जो एग्रीमेंट है वो कंपनी तरफ से रिन्यू भी किया जाएगा। अगर आप रिन्यू नहीं करना चाहते हैं तो आप जो है वहाँ पे फुल्ली स्टॉप कर सकते हैं, ठीक है। जब भी यहाँ पे आप स्टॉप करेंगे तो आपने जो भी सिक्योरिटी मनी जमा किया वो आपका रिफंडेबल है, यानी कि वो पैसा आपको वापस मिल जाएगा। तो अब सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ कि यहाँ पे आपको मंथली कितना कमाई हो सकता है अगर आप zomato का किचन पार्टनर बनते हैं। तो मैं आपको क्लेरिफाई कर दूं कि zomato कंपनी जो है आपको मंथली बेसिस पे यहाँ पे आपके किचन का रेंट प्रोवाइड करेगी। ये जो रेंट है लोकेशन टू लोकेशन वेरी करेगा, ये टोटली डिपेंड करेगा कि आपने किस लोकेशन पे zomato कंपनी को अपना किचन प्रोवाइड किया है, तो उसी के हिसाब से कंपनी जो है एक अमाउंट डिसाइड करती है और जो भी अमाउंट डिसाइड करती है वो आपके एग्रीमेंट में मेंशन किया रहेगा। मैं ये आपको फिर से बता रहा हूँ कि जो भी एग्रीमेंट साइन होगा आपके और zomato कंपनी के बीच में, उस एग्रीमेंट में ये साफ साफ लिखा रहेगा कि आपको मंथली zomato कंपनी आपको कितना प्रोवाइड करेगी। तो अब सबसे बड़ा क्वेश्चन कि अगर आपको zomato का किचन पार्टनर बनना है तो आप कंपनी से कैसे अप्रोच कर सकते हैं। फ्रेंड्स, आपको जो है मैं एक ईमेल आईडी दे रहा हूं, आप देख रहे हैं स्क्रीन पे एक ईमेल आईडी आपको दिख रहा होगा, merchant at the rate Zomato dot com. Friends, आप इस ईमेल आईडी पे जो है आप अपना रिक्वेस्ट कंपनी में सेंड कर सकते हैं। इसके अलावा दूसरा ईमेल आईडी भी है internal kitchen at the rate Zomato dot com, आप इस पे भी जो है अपना रिक्वेस्ट को सेंड कर सकते हैं। फ्रेंड्स, कंपनी को लगेगा कि आपके लोकेशन में zomato का किचन पार्टनर वहाँ पे अवेलेबल होना चाहिए, तभी कंपनी आपसे कांटेक्ट करती है और आपको सारी जानकारी इसके बारे में देती है। इस बात का आप ध्यान रखिए। फ्रेंड्स, इस वीडियो के रिगार्डिंग कोई भी क्वेश्चन हो तो मुझे इस वीडियो के कमेंट बॉक्स में जरूर कमेंट कीजिए। और फ्रेंड, वीडियो पसंद आ रहा है ना, वीडियो को लाइक एंड शेयर जरूर कीजिए ताकि फ्रेंड जिन लोगों को नहीं जानकारी उन लोगों को जानकारी हो सके। बस आज के लिए इतना ही इस वीडियो में। धन्यवाद, जय हिंद।